आज की इस एपिसोड में हम डिस्कस करने वाले हैं sail stock के बारे में। यहाँ देखेंगे टेक्निकली स्टॉक में लास्ट ट्रेडिंग सेशन में 1.22 परसेंट का डाउन ट्रेंड दिखा है, लेकिन देखेंगे कि मार्केट के क्लोजिंग के बाद एक ब्रेकिंग न्यूज़ दिखी, जहां गवर्नमेंट के तरफ से एक्सपोर्ट ड्यूटी के रिमूवल के न्यूज़ आए, जिससे स्टील सेक्टर में, मेटल सेक्टर में एक स्ट्रॉन्ग अप ट्रेंड के लिए एक्सपेक्ट किए जा रहे हैं। और इस न्यूज़ के बाद इस स्टॉक में देखेंगे तो टेक्निकली जो डिलीवरी है नियर अराउंड थर्टी परसेंट का कंटिन्यूस डिलीवरी दिख रहा है, लेकिन 87 के रेजिस्टेंस को ब्रेकडाउन करने के बाद स्टॉक देखेंगे कि कंटिन्यूस डाउन ट्रेंड में ट्रेड होते हुए दिखा है। टेक्निकली देखेंगे तो 112 के प्राइस से स्टॉक में एक मेजर ब्रेकडाउन दिखा और इस ब्रेकडाउन के बाद मैं आपको दिखा हूं कि स्टॉक में एक trend upper upper side trend तो दिखा, लेकिन वो सस्टेनेबल नहीं रहा। यहाँ देखेंगे एक वन साइडेड अप ट्रेंड दिखा, फिर जो रिजेक्शन था वो नियर अराउंड 87 का रिजेक्शन बना और स्टॉक में इस समय अगर मैं आपको टेक्निकली दिखाऊं तो एक मेजर ब्रेकडाउन भी देखने को मिला है। यहाँ आप देखेंगे कि एक मेजर ब्रेकडाउन दिखा है, चूंकि ये 20 EMA को ब्रेकडाउन करा है, तो जो एक्सपेक्टेड लेवल्स थे कि यहाँ से अगेन डाउन ट्रेंड देखिएगा 72 तक के प्राइस का, लेकिन यहाँ देखेंगे कि गवर्नमेंट के तरफ से जो मेटल एक्सपोर्ट थे उसको डाउन हटा दिया गया है, तो एक एक्सपेक्टेशन है कि अगेन स्टॉक एक अप ट्रेंड जो है 92 टू 100 तक के लेवल्स दिखेंगे, लेकिन इसके लिए स्टॉप लॉस ये जो ट्रेंड लाइन है 80 के नीचे यानी 78 के आसपास के एसएल को लेकर के एक लॉन्ग किया जा सकता है, लेकिन ये लॉन्ग तभी करेंगे जब मंडे मार्केट इसके ओपनिंग नियर अराउंड 84 के ऊपर हो, तो व्यू काफ़ी अपसाइड दिख सकता है।